हलो दोस्तों आप सब कर स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ सिंघाडे के फाइदे जिनके बारे में आप नहीं जानते होंगे तो आएए जानते हैं इसके बारे में पाने फल के नाम से मशुहूर सिंगाडा सेहत के लिए पौश्टिकता से भरपूर होता है ये फल ना केवल कई बिमारियों के लिए फाइदे मंद है बलकि धार्मिक द्रिस्टी से भी इस फल को पवित्र और पौश्टिक माना जाता है इसकी पवित्रता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि व्रत उपवास में इसे फलाहार में शामिल किया जाता है ऐसा माना जाता है कि सिंगाडे के तीन कोने ब्रह्मा विश्णू और महेश के प्रतीक है ये एक ऐसा फल है जिसे किसी भी रूप में खाया जा सकता ह इसका छिलका उतार कर इसे आप कच्चा तो खाही सकते हैं इसे बॉयल करके नमक के साथ भी खा सकते हैं आप चाहें तो सिंघाडे से साथ सब्ची और बर्फी खीर हल्वा भी बना सकते हैं नदियों और तलाबों के ठहरे हुए पानी से उत्पन होने वाला सिंघाडा सिंघाडा खाने से बहुत शक्ती मिलती है इसलिए शारिरिक स्रम करने वाले स्त्री या पुरुष इसका ज़्यादा स्यवन करें इसे खाने से ना केवल रक्त विगार दूर होते हैं बलकि शारिरिक आकर्शन भी बढ़ता है तो चलिए जानते हैं सिंघाडे के कुछ चमतका सारी फाइदे के बारे में पहला सिंघाडे में मौझूद एंटी वेक्टरियल एंटी वाइरल और एंटी कैंसर तत्व आपको कई बीमारियों को दूर भगाने में मदद करते हैं दूसरा अधिक घबराहट और हिर्दय की तेज धड़कन होने पर रोजाना सिंघाडा खान सेवन करने से बहुत ही लाग होता है चौथा सिंघाडों की गीरी को सुखा कर कूट पीस कर चूरन बना कर रखे रोजाना साथ से आठ गराम चूरन दूद के साथ सेवन करने से वीर्य में व्रिद्धी होती है स्वपन दोस और हस्त मैतों से धातु शिद्रता होने पर सिंघाडे का चूरन सेवन करने से बहुत ही लाग होता है पाचवा इसकी सेवन से नीद ना आने की समस्या भी दूर होती है चट्था सिंघाडों की छिलकों को पत्थर पर घिस कर या सील पर पीस कर सूजन वाले भाग पर लेप करने से जल्द ही सूजन खत्म हो जाती है साथवा, नीमु के रस में सिंगहाडे को घिस कर लगाने या पीस कर लगाने से दाद या चर्म रोग की समस्या दूर हो जाती है आठवा, सिंगहाडे में ऐसे चमता है कि वे आपके शरीर में मौजूद विशाक्त पदार्थों को बाहर निकाल सकता है नौवा, सिंगहाडों की गीरी का हलवा बना कर रोजाना खाने से कुछ महीनों में लियूकोरिया रोग खत्म हो जाता है दस्वा, सिंगहाडे के बेल को पीस कर शरीर में लेव करने से शरीर का जलन वदाह नस्ठ हो जाती है ग्यार्वा, सिंगहाडा प्यास बुझाने में बहुत ही कारगर है और दस्थ होने पर भी आप इसका सेवन कर सकते हैं इससे आपको दस्थ की प्रावलम से छुटकारा मिल जाएगा बार्वा, शरीर में आयोटीन के कमी होने पर, गले और टॉंसिल पर परिशानी होने पर या इनके सुरक्षा के लिए रोजाना सिंगहाडा खाना चाहिए तेरवा, गर्मियों में अधिक गर्मी के कारण बच्चों के नाग से ब्लीडिंग होने पर सिंगहाडा खिलाने वर रस पिलाने से बहुत ही फाइदा होता है यानि नकसीर की प्रावलम सिंगहाडे खाने से ठीक हो जाते है चौद्वा सिंभाडे के नियमित से शरी शक्तिशाली होता है और आपका युमिनियूटी सिस्टम ये अच्छा रहता है तो ये थे सिंभाडे के चमतकारी फायदे जिससे आपको बहुत ही लाभ हो सकता है उमीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें comment box पर comment कर सकते हैं दोस्तो हमारे चैनल health tips हिंदी को subscribe करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी problem हमारी solution के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए fit रहे, healthy रहे, खुश रहे, thank you